So gender inequality affecting high mortality. देखिए, हम ये बात ये कर रहे थे कि खातून में और मर्द में जब बहुत ज़्यादा फ़र्क रवा रखा जाएगा तो ज़च्चा बच्चा की सेहत अच्छी नहीं हो सकती। अब वो फ़र्क कहाँ कहाँ रवा रखा जा सकता है? वो उसकी सेहत में भी, उसकी ग़िज़ा में भी, और उसको सोशली जो सपोर्ट दी जा सकती है या इमोशनली जो सपोर्ट दी जा सकती है, वो सब जगह अगर फ़र्क रखा जाएगा तो माँ की सेहत पे बहुत बुरा असर डाल, डालेगा और पैदाइश के वक्त माँ की मौत हो सकती है। So in many countries health services fail to ensure a sufficient number of female providers, particularly for services such as obstetrics and gynecology. तो बहुत से डेवलपिंग कंट्रीज़ तो ऐसे हैं जहाँ पे फीमेल डॉक्टर्स या केयर गिवर्स या नर्सेज मौजूद ही नहीं जो पैदाइश के वक्त माँ की मदद कर सकें। Gender inequality is linked to high risk pregnancies and in turn to high maternal mortality and ill health. अगर बच्ची की शुरू से ख्याल नहीं रखा जाएगा, शुरू से उसकी ग़िज़ा में कमी की जाएगी, उसको सोशली इमोशनली सपोर्ट नहीं किया जाएगा, तो नतीजा ये होगा कि उसकी प्रेगनेंसी भी हाई रिस्क होगी, वो वक्त से पहले भी ज़ाया हो सकती है और मौके पर भी बीमार बच्चा या माँ की डेथ जो है, माँ की फौतीगी, वो उसका इम्कान है। तो अगर एक मज़बूत, सेहतमंद और एक बैलेंस्ड पर्सनैलिटी होगी तो उसके आने वाले बच्चे भी सेहतमंद होंगे। हम देखते हैं कि many women across the globe experience disrespectful, abusive और neglectful treatment during childbirth in facilities. ये भी बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि माँ एक बहुत बड़ा तख्लीकी काम करने जा रही है, लेकिन जब वो अस्पताल में जाती है तो वहाँ उसको डिसरिस्पेक्टफुल फुली पेश किया जाता है, उसके साथ कोई उसकी इज़्ज़त से उसका ख्याल नहीं करते। या आपने देखा है कि जब एक छोटे अस्पताल में बहुत से मरीज़ आ जाते हैं तो डॉक्टर उनकी मुनासिब देखभाल नहीं कर पाते, वो एक एक बिस्तर पे चार चार मरीज़ लिटा रहे हैं और उनके साथ बुरा सलूक कर रहे हैं। तो यहाँ जब उस उसको एक मेंटल प्रेशर आता है, उसको लगता नहीं कि लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं या मेरी प्रॉपर मदद की जा रही है, या उस वक्त जो उसके खदशात और परेशानियाँ हैं उनको सही से केटर नहीं किया जाता, तो वो मेंटल प्रेशर भी उसको सही बच्चा जन्म देना जो है उस पर रुकावट बन सकता है। And then we see that who are migrants or living with HIV are particularly likely to experience disrespectful and abusive treatment. अब सब जगह तो आम केसेस नहीं होते ना, बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जो किसी न किसी बीमारी का शिकार हैं, ख़ास तौर पर अगर किसी भी वजह से एच आई वी का शिकार हैं तो फिर उनको कई कोई भी डेवलपिंग कंट्री होगा, कोई भी जगह ऐसी होगी, तो वहाँ उनको डिसरिस्पेक्टफुल जो है वो उनके साथ सलूक जो है वो किया जाएगा। Women are often under intense societal pressure to produce sons. ले अब ऐसा भी है कि घर से एक बड़ा प्रेशर होता है कि बेटा पैदा होना चाहिए। अब बेटा नहीं आ सकता अपनी मर्ज़ी से, ना उसमें बाप की मर्ज़ी शामिल है ना माँ की मर्ज़ी शामिल है। लेकिन हमारे माशरे में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, दुनिया के और भी बेशुमार ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर माँ को ज़िम्मेदार समझा जाता है कि वो बेटा पैदा करे। तो अगर ऐसे प्रेशर होंगे तो माँ सारा वक्त इस टेंशन में, इस डिप्रेशन में या इस परेशानी का शिकार रहेगी कि पता नहीं बेटा पैदा होता है या बेटी पैदा होती है। तो दोनों सूरतों में वो जब उसका ब्लड प्रेशर हाई है, वो फिज़िकली स्ट्रांग नहीं अपने आप को महसूस कर रही, मेंटली स्ट्रांग महसूस नहीं कर रही, तो उसके अपने और उसके बच्चे की मौत के मौक़े ज़्यादा हैं। So limitations of women's mobility and movement outside the house. इसमें एक फैक्टर ये भी है, जैसे हमने जब जेंडर आइडेंटिटी की बात करते हैं तो बेशुमार चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। बच्चियाँ घर से बाहर नहीं निकलेंगी, बच्चियाँ सैर तफरी नहीं करेंगी, अगर वो चार दिन बाहर जाती हैं तो उनको बड़ा आउट गोइंग कहा जाता है। फिर ये कि बच्चियों को खाने पीने के भी वो हकूक़ नहीं, और बच्चियों पे दूसरी भी रेस्ट्रिक्शंस, ये हर घर में नहीं होता, लेकिन हम ये बात कर रहे हैं कि जहाँ होता है वहाँ पर बच्चियों की सेहत कभी बेहतर नहीं हो सकती। तो ऐसी सूरत में भी ज़ाहिर है मोर्टेलिटी ज़्यादा बढ़ेगी। So women are the first to sacrifice during economic shock. बड़ी हैरत अंगेज़ बात है, पूरी दुनिया में जब कहीं गुर्बत आती है या अचानक कोई इकोनॉमिक शॉक है किसी भी वजह से, आ, खाना कम हो गया या रिहाइश के मसाइल आए हैं या कुछ भी कोई माइग्रेशन हो गई है, एक जगह से दूसरी जगह आना पड़ा है, तो सबसे ज़्यादा सफ़र औरतें करती हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में वसाइल सबसे कम औरतों को दिए जाते हैं मर्दों की निस्बत। अब नतीजा उसका यही है कि उसका जो उसकी प्रेगनेंसीज़ हैं वो भी कमज़ोर होंगी, बच्चे की सेहत भी कमज़ोर होगी, और अगर वाकई उसको पैदाइश के वक्त सही मदद नहीं दी जाती तो फिर उसकी मौत भी वाक़ हो सकती। ये वो सारी वजूहात हैं जो हमने अर्ज़ किया कि जो ऐसी माएँ हैं जो पैदाइश के वक्त मर जाती हैं, यानी हर दो मिनट के बाद जो माँ जो है वो मर रही है, उसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं।